हेलो, नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम प्रियंका है और स्वागत है आपका मेरे channel cook and blog with Priyanka Sinha में। आज हम शेयर करेंगे आपके साथ ब्रेड पकौड़े की रेसिपी। पर ये ब्रेड पकौड़े हम बनाएंगे चीज़ वाली। आप इसे चीज़ ब्रेड पकौड़े भी कह सकते हैं। अगर आपको चीज़ पसंद है ना तो फिर ये रेसिपी आपको बहुत पसंद आने वाला है। तो आपसे रिक्वेस्ट है, प्लीज़ एक बार आप वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, आपको ये रेसिपी बहुत पसंद आएगा। तो चलिए हम बनाते हैं चीज़ ब्रेड पकौड़े। सबसे पहले हम यहाँ पे आलू बॉयल करके ले लिए हैं। इसे अच्छे से मैश करना है, इसमें लम्स नहीं होना चाहिए, इसे अच्छे से मैश कर लीजिएगा। अब इसमें हम डालेंगे एक मीडियम साइज़ के प्याज को महीन चॉप कर लिए हैं, थोड़े से कटे हुए धनिया का पत्ता और एक हरी मिर्ची, इसे भी हम महीन चॉप कर लिए हैं। तीखा आप अपने पसंद से डालिएगा। और अब हम इसमें ऐड करेंगे एक चम्मच चिल्ली फ्लेक्स। अगर आपको तीखा ज़्यादा पसंद नहीं है तो आप चिल्ली फ्लेक्स स्किप कर सकते हैं। आधा चम्मच हम यहाँ पे जीरा पाउडर डाले हैं। नमक डाल लेंगे, टेस्ट के अनुसार आप नमक डाल लीजिए। अब इसमें हम डालेंगे चाट मसाला, आधे चम्मच के करीब यहाँ पे चाट मसाला डाल लेंगे। अब इसे अच्छे से हम मिलाएंगे, तो हाथ से ही मिला लेंगे ज़्यादा अच्छे से और जल्दी मिल जाएगा। ये आपको जैसे आसान लगता है वैसे आप मिला सकते हैं। इसे अच्छे से हमें मिक्स करना है। तो यहाँ पे हम इसे अच्छे से मिक्स कर लिए हैं, इसे साइड में रख देंगे। और बैटर बनाने के लिए यहाँ पे आधा कप हम बेसन लिए हैं और दो चम्मच चावल का आटा डाल रहे हैं। चावल का आटा बिल्कुल ऑप्शनल है, आप सिर्फ बेसन में भी बना सकते हैं। एक चम्मच मिर्ची पाउडर और एक चम्मच हल्दी पाउडर डाले हैं। एक चम्मच धनिया पाउडर भी डालेंगे, ये छोटी चम्मच है। थोड़े से अजवाइन को क्रश करके हम डाल लेंगे। और अब हम इसमें नमक डालेंगे, आप टेस्ट के अनुसार नमक मिला लीजिए। और अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा सा पानी डाल के घोल बनाएंगे। जैसे पकौड़े के लिए बैटर बनाते हैं ना, सेम वैसे ही हमें बनाना है। एक बार में ज़्यादा पानी बिल्कुल नहीं डालिएगा। तो यहाँ पे थोड़ा थोड़ा सा पानी डाल के हम एक घोल तैयार कर लिए हैं, आप देख सकते हैं। इसे साइड में रख देंगे। पहले इसमें थोड़ा सा कटा हुआ धनिया का पत्ता भी मिला लेते हैं। इसे अच्छे से मिक्स करके हम साइड में रख देंगे, ये सेट हो जाएगा। कम से कम इसे दस मिनट के लिए ज़रूर छोड़िएगा। और जब तक ये सेट होगा तब तक हम ब्रेड तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पे हम चार सैंडविच ब्रेड लिए हैं और अब इस ब्रेड में हम लगाएंगे आलू। आलू में जो मसाले मिला के बनाए हैं ना, वो आलू हमें इस ब्रेड पे लगाना है। तो आप अपने पसंद से ज़्यादा कम लगा सकते हैं। यहाँ पे हम एक चम्मच आलू लिए हैं और इसे अच्छे से हमें फैला के लगा लेना है।
और दोनों ब्रेड में हमें ये आलू लगाना है। इससे क्या होगा, चीज़ जो हम डालेंगे ना वो बीच में आ जाएगा। अगर आप चाहे तो आलू लगाने से पहले ब्रेड में कोई चटनी या सॉस लगा सकते हैं, इससे और ज़्यादा अच्छा टेस्ट आएगा। तो अगर आपको कोई सॉस ज़्यादा पसंद है तो आप पहले ब्रेड में वो सॉस लगा लीजिए, उसके बाद ये आलू लगा लीजिए। तो यहाँ पे दोनों ब्रेड में हम आलू लगा लिए हैं। अब इसमें हम डालेंगे चीज़। तो यहाँ पे हम अमूल का प्रोसेस चीज़ ले रहे हैं, आप अपने पसंद का कोई भी चीज़ ले सकते हैं। आप चाहे तो अलग से कद्दूकस करके इसे डाल सकते हैं। चीज़ को हम यहीं पे कद्दूकस कर लेंगे। तो पूरे चीज़ को हम इसके ऊपर कद्दूकस कर लेंगे। पूरा एक क्यूब हम डाल रहे हैं, आप अपने पसंद से कम ज़्यादा भी रख सकते हैं। तो यहाँ पे पूरे चीज़ को हम कद्दूकस कर लिए हैं और अब हम इसे अच्छे से फैला लेंगे। पूरे ब्रेड के ऊपर ये आ जाए तो इसे अच्छे से हम फैला लिए हैं। अब इसके ऊपर थोड़ा सा चिली फ्लेक्स हम फिर से डाल रहे हैं, ये भी बिल्कुल आपके टेस्ट पे डिपेंड है। अब दूसरे ब्रेड को इसके ऊपर हम डालेंगे, चिपका देंगे अच्छे से दबा के और अब हम इसे कट कर लेंगे। तो आप इसे ट्रायंगल शेप में भी कट कर सकते हैं, बीच से एक कट लगा लीजिए। हम यहाँ पे इसे स्क्वायर शेप में कट किए हैं, इससे ये थोड़ा सा छोटा हो जाएगा तो फ्राई करने में आसानी होती है। तो यहाँ पे एक तैयार हो गया है। दूसरे ब्रेड को भी हम तैयार कर लेंगे सेम प्रोसेस से और इसे आप अपने मनपसंद शेप में कट कर सकते हैं। अगर आपको ट्रायंगल शेप में चाहिए तो आप इसे ट्रायंगल शेप में भी कट कर सकते हैं। अगर आप इसे स्क्वायर शेप में कट करेंगे तो फ्राई करने में आपको थोड़ा सा आसान होगा। तो यहाँ पे दोनों ब्रेड हम तैयार कर लिए हैं, तेल हमारा गरम है और अब हम इसमें एक ब्रेड पकौड़े को उठाएंगे और बेसन में अच्छे से डिप करेंगे और तेल में डाल देंगे। तेल आपका मीडियम फ्लेम पे होना चाहिए। एक बार तेल अच्छे से गर्म हो जाए तो स्लो टू मीडियम कर दीजिए गैस का फ्लेम और एक बार में जितना आता है उतना आप डाल लीजिए। अगर आप स्क्वायर शेप में कट करेंगे तो एक बार में ज़्यादा आ जाएगा। यहाँ पे चार पकौड़े आ गए हैं और अब हम इसे अच्छे से फ्राई कर लेंगे। जैसे कोई भी पकौड़े बनाते हैं ना सेम वैसे ही इसे भी हमें फ्राई करना है। गैस का फ्लेम स्लो टू मीडियम रखेंगे और इसको पलटते हुए, इसका साइड चेंज करते हुए अच्छे से हम फ्राई कर लेंगे। गोल्डन ब्राउन होने तक हम इसे फ्राई कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं कितना सुंदर कलर आ रहा है इसके ऊपर। गैस का फ्लेम आप स्लो टू मीडियम ही रखिएगा, हाई नहीं रखिएगा, नहीं तो ये बस ऊपर से कलर ले लेगा, अच्छे से क्रिस्पी नहीं होगा और अंदर चीज़ मेल्ट नहीं होगा। तो यहाँ पे पूरे पकौड़े को हम अच्छे से फ्राई कर लिए, बहुत प्यारा सा कलर आ गया है और अब हम इसे निकाल लेंगे। पहला बैच मेरा तैयार हो चुका है। पूरे पकौड़े को हम निकाल लेंगे और सेम प्रोसेस से बचे हुए ब्रेड का भी हम पकौड़े फ्राई कर लेंगे।
और यहाँ पे सेम प्रोसेस से पूरे ब्रेड पकौड़े हम फ्राई कर लिए हैं, तैयार कर लिए हैं। चीज़ ब्रेड पकौड़े पूरी तरह से बनके तैयार है। आप इसे किसी भी सॉस चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं। ये सबके साथ बहुत टेस्टी लगता है, बच्चे बड़े सबको ये बहुत पसंद आता है। एक पकौड़े को हम तोड़ के दिखाते हैं आपको, अंदर बहुत अच्छे से चीज़ मेल्ट हो चुका है। आप कोई भी चीज़ ले सकते हैं, अपने मनपसंद चीज़ के साथ ये चीज़ ब्रेड पकौड़े बना सकते हैं। तो आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत टेस्टी चीज़ ब्रेड पकौड़े बनके तैयार होंगे। तो आप एक बार इसे ज़रूर बनाइएगा और हमें बताइएगा कि कैसा लगा मेरा ये रेसिपी। अगर मेरा रेसिपी आपको अच्छा लगता है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल का बटन प्रेस कर लीजिए ताकि मेरा हर वीडियो आपके पास पहुंच सके। वीडियो अगर अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और अगर कुछ अच्छा नहीं लगे तो वो भी हमें ज़रूर बताइएगा, हम उसे सुधारने की पूरी कोशिश करेंगे। Thank you. मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक और अच्छी सी रेसिपी के साथ।